अजी दोस्तों आप लोगों की स्पेशल डिमांड के उपर और जो आपने बरबर के कमेंट कर रखे हैं सर कंपेर करके दिखा दो कंपेर करके दिखा दो तो आज में दो स्कूतिया एक साथ कंपेर करके दिखा रहा हूँ एक मेरे पास Honda की Activa है एक Hero की Mestro है यह 125cc में आती है यह 110cc में अंदर आती है लेकिन इसके अंदर एक Variant और आता है जो 125cc के अंदर है एक नई वीडियो आएगी जिसके अंदर हम दोनो 125cc इंजिनों को Compare करके वीडियो बनाएंगे लेकिन आज मैं जो बताने जा रहा हूँ इसके बारे में बताऊँगा आपको बिल्कुल डीपली बताऊँगा कौनसी स्कूटी लेने में फाइदा है कौनसी स्कूटी लेने में फाइदा नहीं है कौनसी स्कूटी की Market है कौनसी की Market नहीं है सारे compare आपको एक वीडियो के अंदर मिलेंगे अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और वीडियो को लास्ट तक देखा करो यार मज़ा तो लास्ट को देखने में आता है लास्ट में जबरदस्त पंच मारेंगे एक ब्रेंड के उपर यह तो इस पे या इस पे पंच अच्छा लगे तो शेर कर देना नहीं अच्छा लगे तो कमेंट करके बताजेना सर्फ पंच अच्छा नहीं था जो सबसे बड़ा डिफरेंस है वो इसके अंदर है इसके अंदर LED लाइट यहां पे स्टिप्स आती है इसमें को LED नहीं है सिर्फ है और कुछ नहीं आ सबसे खास बात है इसकी नमब्र प्लेट आपको चोड़ी मिलती है स्क्वेर में मिलती है और इसकी नंबर प्लेट यहां पर आप माउंट करवा सकते हो अधर्वाइज इसके अंदर ओप्शन आता है कि आप इसमें माउंट नहीं कराना चाहते तो लंबी स्ट्रिप्स के अंदर लगवा सकते हो अब आजाता है जिसका सबसे बड़ा चेंज जिसके ओपर लोग दिवाने होगे कई बार मेस्ट्रों को ख़िद लेते हैं और एक्टिवागो छोड़ देते हैं मैं आपको चेंज दिखाता हूं कि वो क्या चेंज है इस स्कूटी के अंदर कंपनी क्लेम करती है ये डिजिटल मीटर के अंदर आता है पूरा डिजिटल मीटर है और इसका जो प्लस प्वैंट ये है कि इस मीटर को इजली बैक नहीं किया जा सकता तो जो स्कूटी आपको जैनून चली मिलेगी वो मीटर रिडिंग के अकोडि मिलता है चल्चका चलता है स्प्लेंडर वाला कुछ इस प्रकार का मीटर है और इसको बैक करना बहुत ज़्यादा ही जी है ज्यादा नहीं कह सकता है मार्किट के अंदर आपको 50% एक्टिवा हमेशा मीटर बैक में ही मिलेंगी लेकिन हमारे पास ऐसा कुछ नहीं है जी हम जै मैं स्ट्रो बहुत स्वाव से दे रही है कि कस्टमर को पेट्रोल डलवाते है वक्त उठना नहीं पड़ता है पीछे से फ्यूल केप खुल जाता है यह मारे पास 19 मोडल है लेकिन आज भी इसकी डिगगी खोलके ही इसके अंदर पेट्रोल डलता है यह देखिए यहां पे इसका पेट्रोल का कैप इसके अंदर पेट्रोल डलता है इसके अंदर आप हैलमेट रख सकते हो आज भी कंपनी उनिस मोडल के अंदर यही फीचर दे रही है कि इसका पेट्रोल यहां डलता है इसको करते हैं बंद और आप दिखाता हूं आपको मैस्ट्रो की मैस्ट्रो के पेट्रोल डल जाएगा, शुआद आजाएगा जी ना आपको उतरना पड़ेगा, कई बार ऐसा होता है जी बच्चों के साथ बैठे होए और किसी के साथ बैठे होए हो, तो आपको स्कूर्टी से उतरने की जूर्त नहीं पड़ती, आपको ऐसे कैसे फिर्ड डल जाएगा, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि पेट्रोल पीशे डलने से डिगी खुलने से डलने से कुछ फरक नी पड़ता और कहीना कहीं ये बात सच भी है कि सेफ्टी बनी रहती है पेट्रोल पर अगर आपके साथ बच्चे बैठ होए है तो उतर के अगर पेट्रोल डलेगा तो बैटर अगर्टिती अठीवाद तभी बहुत बहुत बार मैंने वीडियो के अंदर बोला है और किसी दिन में अपनी स्कूटी को दिखाओं अभी कौन सी स्कूटी मैं पांच या साल से यूज़ कर रहा हूं स्कूटी जबरदस्त है जी मेर्को चलाने में अमज़ा इसमें ज़़ बेचना चाहोगे तो आपके एक्टिवा भीग जाएगी मेश्टो बेचना चाहोगे 70 दख्के खाने पड़ेंगे लेकिन मेश्टो नहीं भीगेगी ऐसा बहुत साइडे लोग बोलते हैं लेकिन यह सच नहीं है आज के टैम में वेरनेस बहुत जादा होगी है लोग समझ जा आपको मिल जाएगी 45-50 के आराउंड में और मेस्टो मिल जाएगी आपको 40-50 के आराउंड में मोटा-मोटा 5000 पर का फरक रहेगा लेकिन फैसला च्वाइस आपकी रहेगी कि आपको कौन सा लेना मेरा काम आपको इंफोमिशन देने का है अगर आपको मेरी वीडियो आपको आपको कर दो कर दो दो है